Hello everyone, welcome to Study Service channel. Study Service channel की इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे Process Server के बारे में। तो काफ़ी बच्चों के कमेंट आ रहे थे, मैसेज आ रहे थे कि Process Server की जॉब क्या है, इसका ट्रीट कैसे होता है हाई कोर्ट में या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, क्या कार्य रहता है इसका, क्या जॉब प्रोफाइल रहता है। तो इसके रिगार्डिंग जो भी आज के क्वेश्चन होंगे आप लोगों के, उसके रिगार्डिंग आज हम डिस्कस करेंगे कि Process Server क्या है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हर किसी को ये बता देता हूँ कि Process Server को जो हिंदी में कहते हैं वो है आपका प्रक्रिया सर्वर। और अगर अभी तक आप लोगों ने इसका एग्ज़ाम फिल नहीं किया है तो प्लीज़ इसको फिल कर दीजिए। तो इसकी जो डेट है वो है 21/12/2018। तो Process Server के अलावा जो हाई कोर्ट हिमाचल प्रदेश शिमला है, वहाँ की जो वैकेंसीज निकली हैं वो निकली हैं क्लर्क के लिए। जो आपको पता होना चाहिए कि क्लर्क के लिए 22 वैकेंसीज हैं, ये भी आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर स्टेनोग्राफर है, जजमेंट राइटर हैं और junior office assistant and after then हमारा Process Server. तो Process Server की कितनी पोस्ट हैं, तो इसकी 19 पोस्ट हैं। ये भी आप लोगों ने ध्यान रखना है कि किस तरह इसकी जो कैटेगराइज होंगी, कैसी पोस्ट होंगी। तो इसी को मद्देनज़र रखते हुए आज एक वीडियो आप लोगों के लिए, तो अंत तक इस वीडियो को ज़रूर देखना, आप लोगों के जितने भी डाउट हैं वो सारे क्लियर हो जाएँगे। और एक डाउट जो हर किसी का है, क्या ये पीएन की जॉब है, तो इसके बारे में भी लास्ट में मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा कि ये पीएन की जॉब है या नहीं है। तो उससे पहले अगर आप Study Service को फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। और इसके ऊपर डेली जो भी वीडियो अपडेट होती हैं उनकी नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन बटन का जरूर प्रेस करें। और अभी आप लोगों को एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, आप लोग चाहते हो जैसे पोस्ट कोड 692 के लिए हमने मॉक टेस्ट आप लोगों को प्रोवाइड करवाए थे, डेली की डेली जो 9:30 पे क्लास लगती थी आपकी लाइव वैसी लगे, जो आपके एग्ज़ाम क्लियर करने में काफ़ी हेल्पफुल रही थी पोस्ट कोड 692 के लिए। तो अगर आप कहेंगे तभी हम लगाएंगे। तो आज हम जो डिस्कस करेंगे वो है आपका Process Server। तो उस क्लास के लिए आप यस और नो ज़रूर लिखना कि आप लोगों को वो वाली क्लास चाहिए कि नहीं। First of all job profile इसका क्या रहेगा, role of Process Server in a court. तो फिर से मैं आप लोगों को कह देता हूँ कि Process Server को हिंदी में कहते हैं प्रक्रिया सर्वर, और ये एक ग्रुप डी की वैकेंसी है जिसे आप कहते हैं क्लास 4। क्लास 4 की वैकेंसी है ये, और इसका काम कोई टेंशन भरा काम नहीं होता है, सबसे इजी वर्क होता है इसका, जस्ट पेपर राइटिंग का वर्क है इसका इसमें। तो इसके बारे में आप लोगों को बताता हूँ कि जो Process Server का कार्य होता है वो कोर्ट के जितने भी डॉक्यूमेंट्स होंगे, फाइल्स होंगी, उनका रख रखाव करना, ओके, उनको सबमिट करना, उनको बाई हैंड किसी से लेना, ये सारा जितना भी काम होता है वो करता है आपका Process Server। तो इसका कार्य यही होता है इसमें। तो इसका मैंने आप लोगों को रोल बता दिया क्या है। अब इसके कार्य के बारे में जो मैंने पीछे डिस्कस किया, इसका कार्य होता है कि कोर्ट के अंदर जो भी डॉक्यूमेंट फाइल हैं उसको इसने सबमिट करना है, और कोर्ट की जितनी भी डॉक्यूमेंट फ़ाइल है इनको रीट्राइव भी करना है। रीट्राइव मतलब पुनः प्राप्त करना, अगर किसी को दी है तो उनसे वापस लेनी। इनका जितना भी रख रखाव होगा, लेखा जोखा का काम होगा, वो सारा कौन करेगा? Process server. और जितने भी इसमें कानूनी दस्तावेज होते हैं इनका भी यही देखभाल कौन करेगा? आपका Process server. और इनको सर्विसिंग की भी ज़रूरत होती है, इनको अपडेट करना होता है, ये भी काम करता है आपका Process server. तो ये आप लोगों को मैंने अभी बता दिया कि क्या काम होता है। आफ्टर then आप लोगों को एक और चीज़ बता देता हूँ कि जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनको एक जगह से दूसरी जगह तक लेके जाने का काम भी होता है Process server को। और डॉक्यूमेंट को संभाल के रखना कि कोई भी डॉक्यूमेंट आपका कोर्ट का है, लीगल का है, लॉ से रिलेटेड है या कानूनी का कोई भी दस्तावेज आता है आपका, तो उसको भी संभाल के रखता है आपका Process server. इसका मेन कार्य यही होता है कि डॉक्यूमेंटेशन जितनी भी अंदर होती है उसको इसने पूरा संभाल के करना होता है, सबमिट करना है, उसको फिल करना है। अब तो आप लोग समझ ही गए होंगे कि Process server का कार्य क्या होता है। तो इसकी जॉब क्लास मैंने आपको बताई, क्लास फोर्थ की क्लास क्लास फोर्थ होती है इसमें, जिसे आप ग्रुप डी भी कहते हैं। और ग्रुप डी की सबसे बेस्ट जॉब होती है क्लास आपकी Process server की, जिसका कार्य सिंपल होता है डॉक्यूमेंट की संभाल के रखना और उनको मेंटेन करना, अपडेट करना। अब वैकेंसीज कितनी निकली हैं हर किसी को ये पता होना चाहिए। अभी तक तो ये किसी हर किसी को पता लग गया कि क्या क्या था। और एक क्वेश्चन जो हर कोई मुझसे पूछ रहा था, क्या ये पीएन की वैकेंसी है? तो आप लोगों को साफ कह देता हूँ कि ये कोई पीएन की वैकेंसी नहीं है, ये बेस्ट जॉब है ग्रुप डी क्लास फोर्थ में। तो आप लोग ज़रूर इसको फिल करें, जितना भी इसका है तो आप लोग इसको फिल कर सकते हैं। तो Process server की वैकेंसी कितनी निकाली है हाई कोर्ट शिमला ने, तो इसकी वैकेंसीज निकली हैं नाइनटीन, उन्नीस वैकेंसी हैं, जिसमें नाइन है इसकी क्लियर कट, जो अनरिजर्व के लिए मैंने आपको जनरल के लिए बताई थी, पाँच हैं, तीन एससी के लिए हैं और एक ओबीसी, और दो दस हैं इसकी एंटिसिपेटेड, जिसमें पाँच है जनरल की, दो एससी और तीन ओबीसी। एसटी के लिए कोई वैकेंसी नहीं है और एक कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है, वन अनरिजर्व। आगे इसकी डिस्ट्रिक्ट वाइज होती है वो आप लोग देख लेना। उसकी जो क्वालिफिकेशन है वो प्लस टू है सिर्फ। और इसकी जो सैलरी होती है वो कैसी है, इसकी सैलरी है आपकी उनचास सौ से लेकर दस हज़ार छः सौ आठ, काफ़ी अच्छी सैलरी है। प्लस इसमें ग्रेड पे आपको चौदह सौ रुपये का मिलेगा। और जो कॉन्ट्रैक्ट पे है उनकी है उनचास सौ से लेकर दस हज़ार छः सौ अस्सी, और ग्रेड पे इसका कितना मैंने आपको बताया चौदह सौ, सॉरी हाँ चौदह सौ रुपये। तो ये थी हमारी। अब मेन बात आती है इसका सिलेबस। तो इसका सिलेबस मैंने पहले भी डिस्कस किया था। इसका सिलेबस सिंपल आएगा, पचास नंबर का, एक एक मार्क्स का एक पेपर, पचास क्वेश्चन होंगे, जनरल नॉलेज के होंगे, science, geography, history, political, economics, current affair, Himachal Pradesh, ये सारा आपसे पूछा जाएगा। और अगर आप लोग इसका कोर्स करना चाहते हो तो Study Service इसका कोर्स भी करवा रहा है।
अलावा करवा रहा है यूट्यूब से। यूट्यूब पे नहीं करवा रहा है, यूट्यूब से अलावा हम अपनी ऐप पे करवाते हैं। और इसकी जो फ़ीस होती है वो काफ़ी कम रहती है, वन थाउजेंड इसकी फ़ीस रहती है, जिसमें आपको पूरा सिलेबस करवाया जाता है। लाइव क्लासेस होती हैं तीन से लेके पाँच तक, अगर आप अटेंड ना कर पाओ तो आपको उसकी वीडियोस मिल जाती हैं रिकॉर्डेड, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। आफ्टर then आप लोगों को पीडीएफ मिलते हैं नोट्स के रूप में और आपको मॉक टेस्ट दिए जाते हैं। तो ये आज की हमारी वीडियो थी। इसके साथ हमारा अभी जो कोर्स चले हुए हैं वो पटवारी के चले हुए हैं, पुलिस के हैं, स्टेनोग्राफर और पंचायत सचिव, साथ में Himachal Pradesh High Court में क्लर्क और आपका जूनियर ऑफिस असिस्टेंट और Process Server. ओके, तो अगर आप इसमें कॉम्बो कोर्स लेना चाहते हैं वो भी है, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें and thank you so much. और एक बार फिर से कहना चाहता हूँ, अगर आप लोगों को पहले की तरह पोस्ट कोड सिक्स नाइन टू की तरह क्लासेस चाहिए डेली की डेली नाइन थर्टी लाइव, तो आप बता दीजिए, हम लगा देंगे। येस और नो में कमेंट जरूर करें। Thank you so much.